हलो दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत करती हूँ फिर से आपका एक और नई वीडियो में दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसा बिजनस आइडिया लेकर आई हूँ अगर आप ग्रामिन शेत्रे से रिलेटेड बिजनस शुरू करना चाहते हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्फूल होने वाली है दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसा बिजनस आइडिया लेकर आई हूँ जो कम इन्वेस्टमेंट में स्टार्ट होगे आपको लाख रुपे का प्रॉफिट दे सके ऐसा बिजनस हर कोई करना चाहेगा जिसकी 12 मैंने डिमांड रहती हो तो कहीं लोगों को पूरी जानकारी नहीं मिल पातीगी कैसे बिजनस स्टार्ट करना है कहीं लोग आदे में अपना बिजनस छोड़ देते हैं लेकिन दोस्तो आज में आपको इस वीडियो के अंदर business related पूरी मशीन की जानकारी दोंगी आपने channeling का नाम तो सुनाई है channeling machine के दोरा आप किस प्रकार से product बना करके तयार कर सकती है market में आपको किस प्रकार से sell करना है इसका raw metal किस बाओ में आता है इसके अंदर profit कितना होगा और investment कितना होगा अगर आपको भी लगता है इस वीडियो के अंदर आपको पूरी जानकारी लेनी चाहिए तो दोस्तो वीडियो को लाज तक जरूर देखें दोस्तो हम बात करते हैं channeling machine के बारे में आप देखते हैं कि आज के समय में खेतों में भी channeling लगाई जाती है आप highway पर देख लो, घरों में देख लो, बगीचों में देख लो फैंसिंग तारगा बहुत ही ज़दा उप्योग किया जाता है तो दोस्तो चैनलिंग business के demand की बात करें तो बहुत सारे online side होती है जैसे सरकारी tenderों के माध्यम से आप माल की supply कर सकते हैं बहुत आसान होता है इसे बेचना government agency की बात करें तो समय समय पर हर tenderों में जाली लगा कर अपने शेत्र को स्रक्षित किया जाता है आप उन tenderों के माध्यम से भी माल बेच सकते हैं आपको रहेगा आपको marketing करनी होगी जब आपको लोग जानेंगे तब आपका product अपने आप बिग जाएगा दोस्तों channeling business को पूरा समझते हैं दोस्तों आप देख लोगे खेतों में जो परशू होते हैं वो फसलों को नस्ट कर देते हैं फसलों को हानी पहुँचाते हैं तो दोस्तों फसलों के सुरक्षा के लिए हम इस मशीन का उपयोग करके इसके अंडर तार बना करके और हम इसे लगाए तो फसल को नुकसान होने से भी बचाया जा सकता है और उनसे सुरक्षा के लिए चैनलिंग का उप्योग किया जाता है अब तो शेरों में भी चैनलिंग का बहुत ज़द उप्योग किया जाता है ज़्यादातर लोग फारम हाउस बनवाते हैं इस मशीन की दोरा आप फैंसिंग तार बना करके तयार कर सकते हो यह जो आप नेक्स्ट मशीन देख रहे हैं यह जो मशीन है यह काटे तार बनाने की मशीन है इस मशीन की दोरा आप कटीले तार बना करके तयार कर सकते हो दोससों अब बात करते हैं इसकी row metal की कच्छे माल की रो मटल होता है GI wire होता है अलग-अलग quality का आपको आपके शेत्र में उपलब्ध हो जाएगा जी आई वायर आप आपके शेत्र से ले सकते हैं आप चाहे तो हमारे यहां से भी ले सकते हैं या फिर आपका जो शेत्र पड़ता है हम वहाँ से आपको पास वाला contact number प्रोवाइड करा देते हैं ताकि जब आप raw metal लें ताप आपके शेत्र में यह आसाने से उपलब्द हो जाए आप जिस भी जगे पर रहते हैं उस जगे के हम आपको contact number प्रोवाइड करा देते हैं दोस्तो अब बात करते हैं कि हमने machine तो खरेद ली लेकिन हमें जगे कितनी आउशकता रहेगी तो दोस्तो इस machine के द्वारा जो आप product बनाएंगे या इस machine को जहां पर आप लगाएंगे तो इसके अंदर 1000 square fit के आपको जगे की आउशकता रहेगी तो जगे हो गई अब बात करते हैं इसके अंदर labor की तो महज आप एक से दो labor लगा करके machine operate करके और इसे product बना करके और एक labor को आप marketing करने के लिए दे सकते हैं तो दो labor लगा करके आप अपना business शुरू कर सकते हैं दोस्तो अब बात करते हैं labor की हमने बात करी अब हम बात करेंगे कि इसके अंदर आपको कितना investment लगेगा यह जो आप machine देख रहे हैं फैंसिंग तार बनाने की machine है तो अब हम इस machine की कीमत की बात करें तो पिच्चन मेजर की यह machine है GST Transporter Extra है यह जो next machine आप देख रहे हैं काटे तार तार बनाने की machine है 2,30,000 की यह machine है और इसके अंदर भी GST Transporter एक्स्टरा लगेगा तो अब बात करते हैं इसके production की यह जो आप machine देख रहे हैं यह fencing तार बनाने की machine है इस machine की दोरा जो production होगा वो per day 700-800 kg इसके अंदर आप production कर सकते हैं इसके लाव दोस्तों यह जो आप machine देख रहे हैं काटे तार तार बनाने की machine है इस machine की दोरा आप per day एक टन का production कर सकते हैं अब बात करते हैं इसके अंदर profit की 1 kg पर सब कुछ खर्चा निकालने के अब मुनाफ़ा होने वाला है 5 रुपे का 5 रुपे मुनाफ़ा लेकर भी चलें एक दिन का तो आपको मुनाफ़ा हो जाएगा 4,500 का दोस्तों इसके अंदर अगर आप labor का खर्चा भी निकालो 1500 रुपे दो labor का खर्चा भी अगर आप निकालोगे तो भी आपको 3000 रुपे का मुनाफ़ा होगा अब हम बात करते हैं कि इसके अंदर सुवीदा क्या रहेगी मशीन के अंदर cutting oil डाल कर मशीन ओन करनी होती है और मशीन में 2-3 इंच, 4 इंच की डाई लगी होती है जाली तैयार आप कर सकते है अगर हम इसके अंदर operating की बात करें मशीन की 1-year की warranty होती है तो अगर हम इसके अंदर maintenance की बात करें तो bearing में आपको grease करना होता है oil डालना होता है अब हम बात करते हैं service की जब आप हमारी company विजिट करोगे तो यहाँ पर आपको training दी जाएगी किस प्रकार से आपको product बनाना है कैसे बनाना है उसके बारे में हम आपको पूरा guide करेंगे अगर आप यहाँ नहीं आ सकते हैं दोड़ दरासे हैं तो आप video call के जरी ट्रेनिंग ले सकते हो video call के जरी आप machine देख सकते हो हमारी company बिलवडा राजस्थान के अंदर है लगबग 1500 प्रकार की machine manufacturing करती है आपको यहाँ पर देट सुप्रकार की machine मिलेगी छोटे स्तर से लेगर अगर कोई business start करना चाता है तो हमारी company विजिट कर सकता है यहाँ पर आपको हर तरीकी की training दी जाएगी हर तरीकी की business के बारे में हम आपको पूरा guide करेंगे दोस्तों उमीद करती हूँ आज का हमारा वीडियो आपको समझ में आया होगा पसंद आया होगा आप भी करना चाते हैं इसकी बारे में और अधिक जानकारी लेना चाते हैं या आपके मन में कोई सवाल हो वो आप हमसे पूछना चाते हैं दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को like करें जादर से जादर आपने दोसका शेयर करें और ऐसी ही नई वीडियो पाने के लिए चैनल को subscribe करें मिलेंगे किसी नई वीडियो में किसी नई information के साथ तब तक के लिए धन्यवाद